गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। Pragya School के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। हम 8th class के मैथमेटिक्स में chapter number third understanding quadrilateral पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो इस चैप्टर में अभी तक हमने, अम, क्या पढ़ा है, फिगर्स में प्लेन, अ, कर्व क्या होता है, प्लेन क्या होता है, सिंपल कर्व क्या होता है, क्लोज कर्व क्या होता है, पॉलीगन क्या होते हैं, रेगुलर पॉलीगन क्या होते हैं, कनकेव और कन्वेक्स, इस तरह से हमने कुछ बहुत सारे क्वेश्चन कर लिए हैं। तो इसी कड़ी में कुछ क्वेश्चन और हैं आगे जो, अ, फिगर हैं कुछ एक क्वेश्चनों के। देखो यहाँ पे, अ, एक क्वेश्चन है आपके सामने, सपोज, सपोज ये क्वेश्चन है, ये लीजिए। ठीक है, एंगल्स दे रखे हैं, interior angles 120 degree, 130 degree and 50 degree and find the value of x. So simple question है। Here A B C D. So कैसे करेंगे? Uh, so it is a convex quadrilateral. So लिखेंगे it is a, it is a convex quadrilateral A B C D, quadrilateral A B C D, convex quadrilateral A B C D. We know that, we know that angle sum property, some angle sum property of a quadrilateral, uh, sum of angle is equal to 360 degree. ठीक है, this implies 50, uh, चलो ए से शुरू कर लो, 130 degree plus 120 degree plus x और plus 50 that is equal to 360 degree. तो ये अब इसको सोल्व करना हमने लीनियर इक्वेशन में बहुत अच्छे से सीख रखा है। यहाँ पे इधर वेरिएबल को रखेंगे, बाकी सबको उधर लेके जाएंगे, सबके साइन चेंज करते हुए। पहले क्यों ना हम इनको पहले ऐड ही कर लें। तो 130 प्लस 120 ये आपका हो जाएगा 250, 250 प्लस 50 300, मतलब x plus 300 that is equal to 360. This implies value of x is equal to 60. So the fourth angle x is equal to 60 degree. ठीक है, समझ में आ रहे हैं? क्योंकि देखिए ये एक क्वाड्रिलेटरल है, साइड कितनी है 4। सपोज साइड इसकी 7 होती, तो sum of angles, interior angles कितना होता है, seven minus two into one eighty, ठीक है। तो ये था आपका 900 डिग्री। अब ये क्वाड्रिलेटरल है, इसकी फोर साइड है, तो four minus two into one eighty, तो four minus two, two into one eighty, that is three sixty. ये हमने कल कराया था आपको, ठीक है। तो इसी कड़ी में एक क्वेश्चन और है, देख लीजिए। <clears throat> यहाँ पे एक फिगर ऐसे है, ये कुछ इस तरह से ऐसे करके, यहाँ पे है 60 डिग्री, ये है 70 डिग्री, और यहाँ पे x है, और यहाँ पे ये ये, ये सिंबल है। मैं समझता हूँ कि इसका आपको पता होगा क्या है, ये 90 डिग्री, ऑब्वियसली ये 90 है तो इधर भी 90, ठीक है। देखिए <clears throat> ये क्या होता है, लीनियर पेयर, मतलब यदि सपोज ये एक लाइन है, ठीक है, और एक लाइन इसको ऐसे इंटरसेक्ट कर रही है ऐसे, तो इस लाइन के वन साइड 180 एंगल होएगा, ठीक है, इनको लीनियर पेयर बोलते हैं। और इधर भी 180, इधर भी 180। तो देखिए ये एक लाइन है, इधर कितना होना है 180, तो ये 90 तो ये ना परपेंडिकुलर, तो वैसे भी इधर भी 90 बनेगा और इधर भी 90 का बनेगा, ठीक है। अगेन ये क्या है कि quadrilateral A B C D, sum of interior angle is equal to 360 degree, so 90 plus 60 plus 70 plus x is equal to 360। मैं समझता हूँ इसको आप आगे कर लेंगे। देखिए एक क्वेश्चन और है इसमें, अगला जो क्वेश्चन है उसमें ऐसा फिगर है इसका, ये देखिए आप, यहाँ पे x है और यहाँ पे भी x है। That angle is 70 degree, that is 60 degree and that is 30, ठीक है। We have to find out the value of x. So A B C D E, now it is a pentagon, it is a pentagon, and we know that sum of interior angles of a pentagon is equal to क्या, 5 into 5 minus 2 into 180, तो 3 into 180 is equal to 540 degree, ठीक है। एक तो ये बात है कि इस पेंटागन जो A, A B C D E जो है इसके sum of interior angles is equal to 540 degree. अब देखिए एक चीज़ तो ये है इसमें, एक दूसरा क्या है, यदि एक्सटीरियर एंगल 70 है तो इसका इंटीरियर क्या बनेगा? अभी तो हम डिस्कस कर रहे थे, ये क्या आएगा 110, लीनियर पेयर बना रहा है, और इधर कितना आएगा 120 डिग्री। ओके, क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? लीनियर पेयर, ये सारी बातें आप वर्बली यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। तो देखिए, we know that, we know that, we know that sum of interior angle of a pentagon is equal to 540, line लिख देंगे। फिर हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, angle A plus angle B plus angle C plus angle D plus angle E is equal to 540 degree. अब जो जो वैल्यू हैं वो आप रख सकते हैं, A 110 plus B 120, C तो हमें पता है एक्स है, डी कितना है 30, और ई भी कितना दे रखा है इसने, एक्स दे रखा है, is equal to 540 degree. तो देखिए लेफ्ट में जो ऐड हो रहे हैं उनको पहले कर लें, 110, 120, 230 और प्लस 30, 260, ठीक है, 110 और 220, तो 230 और प्लस 30 260, और x x two x is equal to 540। So यहाँ से two x will be equal to 540 minus minus 260। So answer is 540 260 0 8 और 280, ठीक है। So two x, two x is equal to 280 degree. Now x will be equal to 140। So इसका मतलब ये जो वैल्यू है एक्स की, ये दोनों एंगल कितने कितने हैं 140, ऑल्सो ये भी 140, ठीक है, समझ रहे हो आप। आपको एक्स की वैल्यू बतानी थी। देखिए एक दो क्वेश्चन और हैं इसमें, इसी पे बेस्ड हैं। अ, इसमें एक फिगर ये है, ये देख लीजिए आप, ये यहाँ पे एक्स है और ये सिंबल लगा रखे हैं। मैं समझता हूँ कि आपको पता होगा ये का क्या मतलब है। सपोज इट इज ए, हमने वर्टेक्स नाम दे दिया A B C and D, तो it is a pentagon in which all sides are equal, it means it is a regular pentagon. Okay, regular pentagon, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, अब रेगुलर पेंटागन है तो सारी साइड इक्वल है तो एंगल भी ऑब्वियसली क्या आएंगे, इक्वल आएंगे। सो ये x है तो ये भी x है, it means ये भी x है, ये भी x है और ये भी x है। क्योंकि रेगुलर पॉलीगन जो होएगा उसमें साइड भी इक्वल होएंगे और एंगल भी इक्वल होएंगे। So we also know that sum of interior angle of a pentagon is equal to 540। ये लाइन हम दोबारा से लिख देंगे। So x plus x plus x plus x plus x is equal to 540 degree. तो ये हो गया 5x is equal to 540। So x is equal to divide करेंगे 5 इसके अपॉन में आ जाएगा 0 8, 108 डिग्री। ठीक है, आप, आप क्वेश्चन को ढंग से करें, लिख, लिख के वगैरह। We know that the interior angles of a regular pentagon या also pentagon is equal to 540 and, uh, angle sum properties के हिसाब से करके और वैल्यू आप एक्स के निकाल सकते हैं। ठीक है, देखिए एक आध क्वेश्चन और इसमें देखिए, एक फिगर आपके सामने ये है, इस तरह से है एक फिगर, अ, ये लीजिए आप। ठीक है, यहाँ पे है z, यहाँ पे है x और यहाँ पे है आपका y, इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर लीजिए, ये y, और यहाँ पे है 90 डिग्री और यहाँ पे है 30, और ये वाला जो एंगल है, ये वाला, ये क्या है आपका, ये, ये z है। ठीक है, और देखिए क्वेश्चन क्या पूछा गया है इसमें, find the value of x plus y plus z, x plus y plus z। देखिए यहाँ पे मैं आपको एक प्रॉपर्टी बता दूं, कोई भी एक ट्रायंगल है या कोई भी एक फिगर है, सपोज मैंने आपके सामने ये लिख दिया, इस, इसको एक्सटेंड कर दिया। ठीक है, तो ये मैं लिख देता हूँ a plus b plus c, A B C vertex also and angle को भी रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये एंगल ए, ये बी और ये सी। देखिए यहाँ वाला जो एंगल है सी का, इधर वाला exterior of C, that is equal to A plus B. यहाँ पे क्या लिखेंगे, exterior angle सी क्या आएगा, इंटीरियर ए प्लस बी। ठीक है, ये वाला जो एंगल है ये इसके और इसके सम के इक्वल है, समझ में आ रहा है आपको। इसी तरह से ये वाला एक्सटीरियर जो एंगल है वो किसके इक्वल होएगा, ए प्लस सी। और इसी प्रकार ये सपोज आगे होती है लाइन, तो ये वाला जो एंगल है ये किसके इक्वल होता है, ये प्लस ये। ठीक है, क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? ओके, तो ये उसी प्रॉपर्टी को हम थोड़ा सा यूज करेंगे इस क्वेश्चन में करने के लिए। तो मुझे ये बताइए कि, अ, ये एक एक्स वाई जेड सपोज एक ट्रायंगल है, तो angle sum property of a triangle is 180 degree. तो ये एंगल तो हम पता कर ही सकते हैं सबसे पहले, 90 प्लस 30 120, सो ऑब्वियसली ये कितना है 60 डिग्री, कितना आया 60 degree. So exterior angle property, X की वैल्यू किसकी इक्वल है, 30 प्लस 60 मतलब 90 डिग्री। और इसी प्रकार वाई की वैल्यू क्या है, 90 प्लस 30 120 डिग्री। ओके, और इसी प्रकार z की जो वैल्यू है वो कितनी आती है, z 90 plus 60 150। So x plus y plus z is equal to आपका हो जाएगा, अ, 150 प्लस 120 प्लस 90, देख लो कितना हो गया, 150 120 एंड 90 0 7, ये 6 और ये 3, आंसर इज 360 डिग्री। क्या आपको समझ में आया? ठीक है, इसी प्रकार एक क्वेश्चन और है, यहाँ पे जो है, अ, ऐसे है ये, ये ऐसे, फिर यहाँ पे ये है, और फिर यहाँ से आपका ठीक है, ये है W, ये है आपका X और ये है आपका Y और ये है आपका Z। Okay, और, और क्या दे रखा है इसने, इसने ये एंगल दे रखा है 80 डिग्री, और ये है 120, ये है आपका 60 और ये आपका है नहीं। तो सबसे पहले तो क्या है कि हमें यही देखना है कि ये कितना आएगा, ये एंगल कितना है, क्योंकि सिंस ये एक्स वाई जेड डब्ल्यू क्या है, Quadrilateral, और interior angle, sum of interior angle of a quadrilateral is equal to 360। तो one one twenty plus eighty, two hundred, two hundred sixty, तो ये, ये क्या आपका आ गया 100 डिग्री, ठीक है, 100 डिग्री। अब हमें वैल्यू जो है इसने किसकी पूछी है, we have to find, find the value of, find the value of x plus y plus z plus w, ठीक है। अब देखिए ये एक लीनियर पेयर है, ये 100 है तो ये कितना 80, इसी तरह से ये एक लीनियर पेयर है, ये 120 तो ये कितना 60, ठीक है, और ये 80 है तो ये कितना 100, और ये 60 है तो ये कितना 120। तो ये वैल्यू आप यहाँ पे आराम से रख सकते हैं। देखिए x की वैल्यू हमने कितने निकाली 60, y 100, z 120 और w 80, ठीक है। ये कितना आ जाएगा आपका ऑल्सो 360, ठीक है। तो इस तरह से आप इन क्वेश्चनों को कर सकते हैं। इसी पे बेस्ड जो है क्वेश्चन आपको एक्सरसाइज में करने के लिए दे देंगे। आप गूगल क्लासरूम में होमवर्क अपना डेली का डेली करते रहें। Have a nice day, thank you.